नमस्ते, Thakur Masale चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत। बिल्कुल होटल जैसा butter paneer masala. आप इसे बहुत ही आसानी से, सिंपल तरीके से घर में ही बना सकते हैं और ये बहुत ही मज़ेदार लजीज डिश बनके तैयार हो जाती है। तो देखते हैं रेसिपी। सबसे पहले पैन में ले लेंगे थोड़ा सा बटर। बटर मेल्ट होने देते हैं थोड़ा सा। उसके बाद हम डालेंगे इसमें पनीर। यहाँ पे मैंने 200 ग्राम पनीर ले लिया है। इसे बस गोल्डन ब्राउन कलर होने तक सेक लेना है, शैलो फ्राई कर लेना है इस तरह से। तो ग्रेवी की तैयारी कर लेते हैं। एक कढ़ाई में ले लिया है थोड़ा सा बटर। बटर मेल्ट होने के बाद दो तीन लौंग और दो तीन काली मिर्च डालेंगे और बाद में डालेंगे एक हरी इलायची, दालचीनी का छोटा सा टुकड़ा और छोटा सा तेज़पत्ता। यहाँ पे मैंने दो बड़े साइज़ प्याज काट लिए हैं, मोटे मोटे ही काटे हैं, तो इसे हम डाल के तीन चार मिनट के लिए इस बटर में भून लेंगे। दो तीन इंच अदरक का टुकड़ा, दो या तीन हरी मिर्च, एक से दो लाल मिर्च और दो बड़े साइज़ टोमेटो काट लिए हैं, उसे भी डाल देना है। आठ से नौ काजू डाले हैं, इसे भी इस प्याज के साथ भून लेंगे। बिल्कुल थोड़ा सा डालेंगे नमक ताकि ये टमाटर जल्दी से गल जाएँगे। ढककर दो तीन मिनट के लिए पका देंगे। टमाटो सॉफ्ट हो चुके हैं, इसे ठंडा होने देते हैं। अब एक मिक्सर के जार में इस भुने हुए प्याज और टमाटर को निकाल लेंगे और इसका फाइन पेस्ट बना लेना है। इस तरह से इसे एक छलनी में निकाल लेंगे। चम्मच की सहायता से हिलाते हुए इसे छान लेंगे ताकि सूप और फाइन पेस्ट हमें चाहिए। जो भी हमने उसमें खड़े मसाले डाले थे, इस तरह से ये मोटे मोटे जो रह गए हैं, ऊपर रह गए हैं, हमें मिल गई है बिल्कुल फाइन पेस्ट। गैस पर मैंने कढ़ाई रख दी है, उसमें डालेंगे बटर। बटर मेल्ट होने के बाद डालेंगे आधा चम्मच जीरा, एक बारीक कटी हुई शिमला मिर्च। शिमला मिर्च को भून लेंगे अच्छे से। अब इसमें डालेंगे प्याज टमाटर की पेस्ट। इसे मीडियम गैस पे चलाते रहना है जब तक इस ग्रेवी से बटर सेपरेट न हो जाए। अब हम इसमें मसाले ऐड करेंगे। एक चम्मच हल्दी, आधा चम्मच गरम मसाला, एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च, आधा चम्मच धनिया पाउडर, ठाकुर किचन किंग मसाला। ये हमारे होम प्रोडक्ट है। सभी प्रकार के मसाले अमेज़न पर अवेलेबल है। आप वहाँ से परचेस कर सकते हैं। प्रोडक्ट लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है। चम्मच किचन किंग मसाला डालेंगे। अच्छे से ग्रेवी में भून लेना है। मैंने यहाँ पे डाल दिए दो कटोरी भर के पानी। पानी आप, आपके हिसाब से जैसे आपको ग्रेवी चाहिए, कम ज़्यादा कर सकते हैं। टेस्ट अकॉर्डिंग नमक, फ्राई किए हुए पनीर के टुकड़े, इसे मिक्स कर लेंगे ग्रेवी में। उबाल आने के बाद डालेंगे आधा चम्मच कस्तूरी मेथी, चार से पाँच चम्मच फ्रेश क्रीम। क्रीम डालने के बाद हमें तुरंत गैस बंद कर देना है। और ये हमारा butter paneer masala बनके बिल्कुल रेडी है। Thanks for watching.